तो वहीं करनाटक विधानसभा चुनाफ के लिए बीजेपी आज अपना घोषना पत्र जारी करेगी बीजेपी अध्यक्षी जेती नड़ा विजन डॉक्यमेंट जारी करेंगे तो वहीं बीजेपी की घोषना पत्र के जवाब में अब पंग्रस प्रेस कॉंफिन्स करेगी याक्ष हाँ, बांग्लुरू में खर्गे मीडिया से बात करेंगे, मीडिया से मुखाते होंगे इसके अलाबा रारिस्तान के सीम अशोगेलौत भी प्रस्कॉंफिन्स करके बीजेपी के घोषना पत्र का जवाब देंगे खरगे एक तरफ प्रेस कॉंफिन्स करेंगे बांगलुरू में तुमाई रारिस्थान के सेम अशोग घ्यलाद भी प्रेस कॉंफिन्स करके बीजेपी के घोश्वना पत्र का जवाब देंगे प्रेस कॉंफिन्स करेंगे बीजेपी के विजेपी के घोश्वना पत्र का जवाब देंगे तो करनाटक में 10 माई को मतदान है 13 माई को नतीजों का एहलान है और उस बीच आज चुकि घोश्वना पत्र को जारी किया जाएगा बीजेपी द्वारा प्रेस कॉंफिन्स में और जानकारी यह मिल रही है कि उसका जवाब प्रेस कॉंफिन्स के मादियम से बैंगलोरू में खरगे देंगे मीडिया से मुक्हातिब होके और आरिस्तान के सीम बिरेंगे अश्यों गहलोत भी प्रस कॉंफिन्स करेंगे मीडिया से मिलेंगे प्रजाध्वनी एलान उस पे कि मुस्लिम आरक्षन खत्म करेगी बीजेपी बीजेपी के विजन डॉक्यमेंट के माधियम से जुद्ध जिसको आज जारी किया जाएगा जिस घोशना पत्र को उसमें आरक्षन दो फीसर लिंगायत और दो प्रतिशत वोका लिंगा को बीजेपी के विजेपी के विजन डॉक्यमेंट उनके घोशना पत्र पर अपना जवाब देंगे आरक्षन का अधार नहीं हो सकता धर्म पर बीजेपी के विजेपी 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 के किया जाएगा और उसी के जवाब में BJP के घोशना पत्र के जवाब में रारिस्तान के CM प्रेस कॉंफिंस करेंगे अशो गहलोत प्रेस कॉंफिंस करेंगे और साथी साथ बांगलरू में मलिका अरजुन खरगे मीडिया से बात करेंगे